Hey everyone, welcome and welcome back to my new video. तो आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आपको देखना चाहिए और पूरा वीडियो देखना चाहिए, ठीक है। तो आज का टाइटल देख लो, कोचिंग वर्सेस स्टूडेंट। तो ऐसा अक्सर देखा जाता है कि जैसे ही एग्ज़ाम पास आता है ना, हम लोग का माइंड काम करना थोड़ा बंद कर देता है और हम एकदम डम लाइक बिहेव करते हैं, डम बन जाते हैं, ठीक है। कोई कुछ भी बोलता है, कोई भी उसकी बातों में आ जाते हैं। तो मैं दिखाऊंगी कि ये डम बॉय है और ये स्मार्ट बॉय है, तो या स्टूडेंट भी आप बोल सकते हो। तो मतलब कैसे लोग उल्लू बन जाते हैं, ठीक है। जो ये डम है, ठीक है, ये प्रीवियस ईयर नहीं देखता है और टेस्ट देने जाता है, ठीक है। टेस्ट देने जाता है तो इसके अगर कम नंबर आते हैं, ठीक है, कोई भी अगर क्वेश्चन में बहुत टफ टफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसा एग्जाम का आते भी नहीं है, जैसे बस बच्चों को डराने के लिए और एक हाइप क्रिएट करने के लिए कि मतलब आप, ताकि बच्चा एकदम डीमोटिवेट हो जाता है ये, अरे क्योंकि इसने प्रीवियस ईयर तो देखे नहीं, इसको तो पता नहीं है कि इतना कि, अ, सेवेंटी फाइव एट्टी क्वेश्चन तो इजी आते हैं, बस ट्वेंटी क्वेश्चन ऐसे होंगे जो ऐसे आएंगे जो आपने नहीं पढ़े हैं या थोड़े अजीब से आएंगे, बट इसका फोकस चला जाता है ट्वेंटी परसेंट में। अब ये टेस्ट दे के आया, इसके कम नंबर आए, ये प्रीवियस ईयर नहीं देखता है और इसके बाल देखो कैसे खड़े हो गए हैं ऐसे टेंशन से। अब एकदम इसकी तैयारी है एट्टी परसेंट, लेकिन इसको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। अब इस, इसने मन में सोच लिया कि इसका नहीं होगा और इसकी तैयारी अच्छी नहीं है और सैड है, और ऐसे हर किसी के पास रोना रो रहा है कि मेरे कम नंबर आ रहे हैं, कम नंबर आ रहे हैं टेस्ट में। इधर ये है स्मार्ट बॉय है, ये डम है उल्लू, और ये स्मार्ट बॉय है। ये क्या करता है, ये भी टेस्ट देता है, इसके भी टेस्ट में कम नंबर आए, ठीक है। तो ये क्या करता है, जो क्वेश्चन गलत हुए उन पे ध्यान देता है, उनको अलग से कॉपी में लिख लेता है और उनको रिवाइज कर लेता है, फिर वो नेक्स्ट टाइम आते हैं तो इससे बनते हैं। ये प्रीवियस ईयर लेके हमेशा साथ रखता है बैग में, चाहे टेस्ट देने जाए या कुछ करे, कुछ भी पढ़ने से पहले ये प्रीवियस ईयर देखता है और इम्प्रूवमेंट करता रहता है। अगर इस टेस्ट पेपर ये देता है अपने विवेक से, अपने इंटेलिजेंस से, और इसको लगता है कि अरे ऐसे क्वेश्चन तो MPPSC पूछता ही नहीं है, तो ये उसका लोड नहीं लेता है। ये फिर से प्रीवियस ईयर करता है और जो क्वेश्चन नहीं बने उनको अच्छे से ध्यान दे के याद कर लेता है और कम नंबर में भी ये खुश रहता है और इम्प्रूवमेंट करता है। और ये सैड हो जाता है कि इसकी तो तैयारी ही नहीं है, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ये स्मार्ट बॉय है, टेस्ट में कम नंबर आया है तो ये सोचता है कि अरे इस टाइप के क्वेश्चन तो नहीं आएंगे, या फिर उनको रेडी कर लेगा। बट ये पूरा डीमोरलाइज हो गया एग्ज़ाम से पहले।
इसको कम आता था, लेकिन ये प्रीवियस ईयर पर इसका पूरा फोकस है। इसको कोई भी बेवकूफ़ नहीं बना पाएगा। जो स्मार्ट बॉय है, ये डम बॉय है, ये टेस्ट पे प्रीवियस ईयर देखता नहीं है, बस टेस्ट देने गया, डेली टेस्ट देने, आज टेस्ट कल टेस्ट, रिवाइज भी नहीं करता, एनालाइज भी नहीं करता टेस्ट पेपर को, और ना ही देखता है कि पैटर्न क्या है, ठीक है। बस टफ क्वेश्चन अगर कोई इससे नहीं बना तो ये सैड हो जाता है, और वही ये रेडी कर लेता है और बोलता है कि मैं अस्सी क्वेश्चन तो इजी वाले तो मैं गलत नहीं करने वाला। ये पूरा फोकस करता है कि एट्टी परसेंट पेपर ईजी आता है। ये स्मार्ट बॉय है, प्रीवियस ईयर हमेशा साथ में रखता है, उस पर फोकस करता है। तो मैं ये समझाना चाह रही थी कि जो आप टेस्ट सीरीज दोगे ना अभी, या दे रहे होगे या आपने ली होगी, वो सिर्फ आपको एग्ज़ाम के प्रेशर को कम करने के लिए, अपने आप को टेस्ट करने के लिए, सिलेबस रिवाइज करने के लिए, सिलेबस कंप्लीट करने के लिए वो टेस्ट सीरीज़ है। और ऐसा कुछ भी नहीं है, किसी भी कोचिंग वालों को नहीं पता है कि टेस्ट मतलब मेन एग्ज़ाम में क्या आएगा, कौन सा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। आ जाता है उसके बाद ही सारे लोग एक्सप्लेन करते हैं, कट ऑफ बताते हैं, सब करते हैं। लेकिन जब तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है किसी को भी नहीं पता रहता, वो आयोग को ही पता है। आपके हाथ में क्या है, आपके हाथ में दो चीज़ें हैं, आप कॉन्फिडेंट रहो, सिलेबस पूरा कंप्लीट करो लाइन टू लाइन, ठीक है, और प्रीवियस ईयर को अपनी गीता समझो, रामायण समझो, जो भी समझना हो, बाइबल समझो, कुरान समझो, जो भी आपकी होली बुक समझना है वो समझो, और बस उसी चीज़ों को रिवाइज करना, प्रीवियस ईयर को खास कर ध्यान देना है, ठीक है। आप नई चीज़ें कम पढ़ना है, नई चीज़ों में आप करंट अफेयर्स तो पढ़ोगे ही, वो तो नया ही है, लेकिन उसको छोड़ के बाकी जो आपने पुराना पढ़ा है, सारा जो कोर सब्जेक्ट है उनको वैसे ही पढ़ना है, ठीक है। और स्मार्ट बॉय बनना है, स्मार्ट गर्ल बनना है, ना कि डम बनना है, ठीक है। डम बिल्कुल भी नहीं बनना है आपको, उल्लू नहीं बनना है आपको। चाहे टेस्ट में कम नंबर आए उसको एनालाइज करना है, देखना है कि पेपर का पैटर्न क्या है। तो I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप ऐसे और वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करना और बताना कि आपको वीडियो अच्छा लगा कि नहीं लगा। मुझे लगा ये अच्छा तरीका है समझाने का, तो आपको पसंद आया होगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, लव you all.